दोस्तों आपको पता है कि दुनिया के सबसे ज्यादा पॉपुलर Earphones कौन से हैं? अब देखो मेरे हाथ में डब्बा airpods का है, तो ऑफ कोर्स जो जवाब है वो airpods ही है। और यहां पे दोस्तों ये हैं एप्पल के latest AirPods 4th generation with active noise cancellation. आज आप इस वीडियो का देखते रहिए, हम करते हैं इन्हीं को अनबॉक्स और एक्सपीरियंस करते हैं ओवरऑल कि आखिर एप्पल ने क्या यूनिक किया है इन नए airpods के साथ में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। ओके, unboxing एक्सपीरियंस जो है ना वो हमेशा काफी इंटरेस्टिंग होता है एप्पल प्रोडक्ट्स का, जहां पे दोस्तों ऊपर इस सेक्शन में लिखा है design by Apple in California of course. और हमारे पास में this is a bit different because इतना डॉक्यूमेंटेशन मैंने पहले कभी देखा नहीं है airpods के साथ में, बट काफी ज्यादा रीडिंग मटेरियल है। और फिर हमारे पास में of course we have this, uh, basic quick guide, but, uh, there is no Apple sticker inside. यहाँ पे दोस्तों हमारे पास में रखे हैं airpods, काफी छोटे से केस में आते हैं। In fact this is the smallest case ever, हम देखेंगे थोड़ा सा बाद में। एंड दैट्स इट। बॉक्स में कुछ आपको केबल वगैरह नहीं मिलती है, दैट इज सोल्ड सेपरेटली। यहाँ पे दोस्तों हटाते हैं इसको and, uh, let's take it out. ओह, काफी ज्यादा छोटा साइज है यार, मतलब this is actually, uh, quite compact and, uh, काफी इंटरेस्टिंग सा फेमिलियर डिजाइन है। AirPods थर्ड जनरेशन अगर आपको याद है तो सिमिलर सा एक्सपीरियंस है। You have a closer look, फिर हम देखते हैं कि आखिर कैसे हैं ये AirPods 4th generation. गाइस देखा आपने, मतलब कितना ज्यादा छोटा एकदम कॉम्पैक्ट सा केस है इन्हीं AirPods, uh, जनरेशन 4 का। एंड बेसिकली यहाँ पे दोस्तों दो अलग-अलग ऑप्शंस में आपको ये मिलने वाले हैं। एक जो है वो है स्टैंडर्ड एडिशन जो कि 12,900 के हैं, और फिर है एक ये वाला वर्जन जो कि आता है 17,900 रुपए है। अब नाउ फॉर अ फैक्ट दोस्तों, एक डिफरेंस तो ANC का है ही, बट आपको चार्जिंग केस में भी डिफरेंस मिलने वाला है अगर आप कंपेयर करते हैं नॉर्मल वर्जन को with this active noise cancellation वाला वर्जन, विच इज कि यहां पे आपको विद ANC जो ये ऑप्शन आ रहा है ना, इसमें जो चार्जिंग केस मिलता है वो Wireless Charging को सपोर्ट करता है। आप एप्पल वॉच के चार्जर से भी इसको चार्ज कर सकते हो, ची चार्जिंग वगैरह, मतलब यू गेट द आइडिया कि आपको Wireless Charging का सपोर्ट मिल रहा है जो कि आपको नॉर्मल वाले में नहीं मिलेगा। दूसरा, यहाँ पे आप देखोगे नीचे तो टाइप सी पोर्ट तो आपको स्टैंडर्ड वाले वर्जन में भी मिल रहा है, बट यहाँ पे दोस्तों ये जो स्पीकर ग्रिल है ना, ये भी आती है साथ में, जो कि फाइंड माई के लिए काफी काम की है कि मतलब आपके airpods का केस कहीं रख गया, कहीं भूल गए आप, तो ये आवाज करेगी और आप इनको ढूंढ सकते हो। तो ये एक मेन डिफरेंस है। बाकी ऑफ कोर्स यहाँ पे अगर हम बात करते हैं दोस्तों केस की, तो काफी मतलब एकदम ऐसा छोटा सा फॉर्म फैक्टर लेके आता है। और एक और डिफरेंस आप देखेंगे कि यहाँ पे जो ये लाइट है ना, ये इंटीग्रेटेड है इस मतलब डिज़ाइन में एकदम फ्लश किया हुआ है कि जब बंद है तो लाइट आप देख नहीं पाएँगे, लेकिन जैसे जलती है तो आपको दिखेगी। और एक बटन हुआ करता था पहले but now there is no button because this is now touch sensitive. तो अगर आपको पेयरिंग मोड में डालना है फॉर एग्जाम्पल, तो उसको डबल टैप करते हो, पेयरिंग मोड में आ जाएगा। ये कुछ ऐसा जो आप देख पा रहे हो, जो वाइट अभी लाइट ब्लिंक हो रही है। दोबारा आपने डबल टैप किया तो ये भी नॉर्मल आ गया, आपको दिखा रहा है ग्रीन लाइट। तो बेसिकली बटन को हटाया गया है, थोड़ा सा कॉम्पैक्ट इसके इसको बनाया गया है। यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं फीचर्स की, तो बेसिकली आप ये समझो कि ये एक काफ़ी अच्छा ओवरऑल पैकेज लेके आते हैं। इस स्टाइल के ये Earphones हैं जहाँ पे कोई एक्स्ट्रा रबर टिप्स का आपको ऑप्शन नहीं मिलता है, मतलब वन साइज फिट्स ऑल वाली बात है। मैं अगर मेरे कान की बात करता हूँ तो येस, मुझे कोई दिक्कत नहीं है इनको पहनने में, और अगर मैं सिर को हिला भी रहा हूँ तो नहीं। कुछ लोग हैं जिनको ये स्टाइल पसंद नहीं आती, उनको AirPods Pro चाहिए। कुछ लोग हैं जिनको यही पसंद आता है, उनको AirPods Pro नहीं चाहिए। तो डिपेंड्स कि आप किस तरफ जो है वो रहते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं इन Earphones की, तो ऑफकोर्स ANC का ऑप्शन अभी आ गया है, और ANC के साथ साथ में हमारे पास में ऑप्शन आ गया है अडेप्टिव ऑडियो का। साथ में हमारे पास में कॉन्वर्सेशनल अवेयरनेस का भी एक ऑप्शन है कि मतलब अगर आपने इनको पहना हुआ है और अगर आप बात स्टार्ट कर देते हैं किसी से, तो अपने आप जो वॉल्यूम लेवल्स हैं वो एडजस्ट ऐसे हो जाएँगे कि आप सामने वाले इंसान से अपने आप उनको पहने पहने बात कर पाएँगे। और ऑफ कोर्स ट्रांसपेरेंसी मोड का तो हमको इसमें ऑप्शन मिल ही जाता है। जो स्टैंडर्ड वाला वर्जन है वो आपको ये सब फीचर्स को प्रोवाइड नहीं करेगा। बाकी दोस्तों ऑफ कोर्स यहाँ पे आपको स्पेशल ऑडियो का जो है वो ऑप्शन मिलता है, मतलब काफ़ी एकदम अच्छा वाला आपको इमर्सिव एक्सपीरियंस मिलता है इन टर्म्स ऑफ ऑडियो। और बैटरी जो है विद केस अगर हम देख लें तो अप टू थर्टी आवर्स की आपको बैटरी मिल जाती है। बाकी डिपेंड्स कि आपने ANC को ऑन रखा है नहीं रखा है, आप टॉक टाइम की बात कर रहे हैं या म्यूजिक की बात कर रहे हैं, तो your mileage might vary, but basically मतलब जो स्टैंडर्ड आपको AirPods की बैटरी मिलती है लगभग आपको वैसी ही बैटरी इनके मिल जाती है। और यहाँ पे हमारे पास में फिर दोस्तों फोर्स टच वाला ये सेंसर मिलता है, जहाँ पे you can customize the controls की एक प्रेस से क्या होगा, दो प्रेस से क्या होगा, ट्रिपल प्रेस से क्या होगा, या अगर आप प्रेस एंड होल्ड कर रहे हैं तो आपको क्या ऑप्शन मिलने वाला है। वैसे यहाँ पे एप्पल की एच टू चिप हमको मिलती है, और एच टू चिप जो है उसकी मदद से basically the connection becomes quite convenient. बाकी ऑफकोर्स हमारे पास में इसमें डस्ट, स्वेट और वाटर रेजिस्टेंस का ऑप्शन मिलता है which is I P fifty four. तो बेसिकली अगर आप वर्कआउट वगैरह कर रहे हैं, नॉर्मल अगर आप यूज कर रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको इन AirPods के साथ में। और फिर ऑफकोर्स ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट तो इसके अंदर है ही। तो मतलब अगर हम बात करते हैं ओवरऑल कि नए वाले AirPods आ गए हैं, तो ये ANC के साथ में जो है वो डेफिनेटली अपनी फंक्शनैलिटी को एनहांस कर देते हैं। लेकिन हाँ, अगर हम बात करते हैं Apple AirPods Pro की, तो वो डेफिनेटली इनसे एक लेवल ऊपर ही जाते हैं, because वहां पे तो हमारे पास में हियरिंग एड का ऑप्शन जो है वो भी हमको मिल जाता है। बट ये जो AirPods हैं Sounds like Apple AirPods जो कि हमने देखा है पहले भी, for example AirPods third generation के अंदर भी, बट ANC के साथ में भी जो एक्सपीरियंस है वो और ज़्यादा इमर्सिव हो गया है। एंड अगर आपको चाहिए कि आपको विदाउट ANC में भी काम चल जाएगा तो Price में डिफरेंस है, because अभी बारह हज़ार नौ सौ के अंदर आपको मिल जाएंगे। एग्जैक्ट सेम है, दिखने में कोई डिफरेंस नहीं है, बट जस्ट उसमें ANC का ऑप्शन नहीं है। और अगर आपको ANC वाला एक्सपीरियंस चाहिए विद Wireless Charging वाला ये केस, विद ये स्पीकर वाला पूरा फाइंड my वाला सिस्टम, तो ये आपको मिलने वाला है सत्रह हज़ार नौ सौ रुपये का। दोस्तों ये हैं एप्पल के airpods. अच्छी बात यह कि काफ़ी छोटा अभी केस हो गया है, काफ़ी कॉम्पैक्ट सा हो गया है, तो मतलब और कन्वीनियंट है। आप अपनी जीन्स पॉकेट में रखते हैं, कहीं बैग में रखते हैं, this that, तो मतलब becomes even tiny to to carry. और ये काफ़ी लोगों को जो है जिनको प्रो पसंद नहीं आते, जिनके सिलिकॉन टिप से कान में उनको साइज समझ नहीं आ रहा है फॉर एग्जाम्पल, उस केस में this becomes a perfect fit, because ANC काफ़ी चीज़ें काम कर रहा है, ऑल्दो प्रो लेवल जितना नहीं है एडवांस्ड, क्योंकि यहाँ पे आपको एक प्रॉपर सील भी नहीं मिलती है, मतलब थोड़ा सा गैप रह जाता है, तो आपको एकदम ऐसा सन्नाटे वाला ANC का एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। But then again given what it is, overall experience बहुत अच्छा है इन AirPods फोर्थ जनरेशन का। बाकी आप बताओ व्हाट्स योर टेक, नीचे कमेंट करते हुए, वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए बताइए क्या है मन की बातें, और मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में। फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।